हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर आरती है। हम सभी ने joint pain कभी ना कभी महसूस किया है। जब भागदौड़ बहुत बढ़ जाती है या काम का लोड बढ़ जाता है तो joint pain होना बहुत ही आम बात है। पर अगर ये परेशानी आपको बार बार हो रही हो या बहुत दिनों तक रह रही हो तो ये किसी बड़ी बीमारी के लक्षण भी हो सकते हैं। इसलिए इस समस्या के बारे में जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है। Joint pain के कुछ सामान्य लक्षण भी होते हैं, जैसे कि पेन कभी बहुत तेज़ होता है या कभी हल्का डल पेन हमेशा रहता है। इसके वजह से सूजन भी हो सकती है, जिसकी वजह से रेडनेस होती है, थोड़ी गर्मी महसूस होती है। जब सूजन बहुत बढ़ जाती है तो मूवमेंट्स रेस्ट्रिक्टेड हो जाते हैं, आप आपके जॉइंट खुल के यूज़ इस्तेमाल नहीं कर पाते, जिसके वजह से आपकी डेली रूटीन भी हैम्पर हो सकती है। अब जानते हैं joint pain के कारणों के बारे में। किसी इंजरी के बाद यानी चोट लगने के बाद joint pain स्वेलिंग आम बात है। फ्रैक्चर, डिसलोकेशन, स्प्रेन की वजह से ये तकलीफ़ें हो सकती है। इनके अलावा जो लोग ज़्यादा जोड़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि एथलीट्स या वर्कर्स, इन लोगों में भी joint pain बहुत ही कॉमन बात है। कुछ बीमारियां जैसे कि रूमेटॉइड arthritis, ऑस्टियोआर्थराइटिस, गाउट, इन जैसे चीज़ों में जॉइंट्स जो है उनमें डिजेनरेटिव चेंजेस आ जाते हैं और इनकी वजह से joint pain स्वेलिंग कॉमन बात हो जाती है। कुछ fungal infection, viral infection, bacterial infection, इनके वजह से भी joint pain होना कॉमन सी बात है। कुछ ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स जैसे कि ल्यूपस, सोराटिक arthritis या स्पॉन्डिलाइटिस, जिनमें बॉडी की इम्यूनिटी सेल्स जॉइंट्स पर डायरेक्टली हमला करती है, इनमें भी joint pain कॉमनली दिखाई देता है। जब आप डॉक्टरों के पास joint pain की शिकायत लेके जाते हैं तो वो आमतौर पर आपको ब्लड टेस्ट करने का सुझाव देते हैं। इसमें C B C, E S R, C R P, anti C C P, R A factor, इन जैसी जांचों का समावेश होता है। कुछ केसेस में एक्सरे, सीटी स्कैन या एम आर आई करने का भी सुझाव दिया जाता है। अगर तकलीफ ज़्यादा हो तो बोन एस्पिरेशन या बोन डेंसिटी जैसे टेस्ट भी करवाए जा सकते हैं। Joint pain जैसी समस्या फिर वो किसी भी वजह से हो, इनमें homeopathy बहुत ही मददगार साबित होती है। होम्योपैथिक दवाई शुरू करते वक्त आपकी लाइफस्टाइल, खान पान और बाकी अन्य समस्याओं का भी विचार किया जाता है, जिससे ये परेशानी जड़ों से दूर होने में मदद होती है। होम्योपैथिक दवाइयाँ बहुत ही सुरक्षित और नैसर्गिक होती है, जिससे कोई side effect नहीं होते। होम्योपैथिक दवाई का असर भी लंबे समय तक चलता है, जिसके वजह से बार बार दवाई लेनी नहीं पड़ती और इनकी आदत भी नहीं होती। Joint pain के लिए कुछ चीज़ें आप घर पे भी कर सकते हो, जैसे कि अपने वज़न का ध्यान रखना, अपने उम्र और हाइट के हिसाब से वज़न मेंटेन रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वज़न ज़्यादा होता है तो उसका प्रेशर जॉइंट्स पे आता है और joint pain बढ़ सकता है। इनके अलावा रोज़ थोड़ा एक्सरसाइज और स्ट्रेचिंग करें, जिनसे फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहती है। अपने खाने में बहुत सारे फल और सब्जियों का इस्तेमाल करें। खाने में कैल्शियम और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स ज़्यादा होना इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा बहुत सारा पानी पिए और अगर कोई भी परेशानी हो, कोई मेंटल स्ट्रेस या टेंशन हो तो इसके लिए मेडिटेशन या योगा करने से भी मदद हो सकती है। ऐसे अगर कुछ बातों का ध्यान रखा जाए और तुरंत होम्योपैथिक दवाई शुरू कर दे तो हम joint pain से बच सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। हमारे चैनल को ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you.